मेलो जुस्तों जैसा कि आपने थम्मेल में देखी लिया हुआ आज हम बनाएंगे एक गैस लाइटर और एक ट्रीन के टब्बे से ट्रेक्टर यह गैस लाइटर है जिसको मैंने ऐसे करके बिल्कुल सीधा बीच में से काट लिया है और उसकी प्ति बना ली है इसे टेड़ा करके यह देख सकते हैं अब मैंने यह स बना लिए यहां से मोर दिया और दोस्तों इसके उपर मैंने यह जो ग्याथ लाइटर मैंसे अंदर से निकलता है न वो लगा दिया है इसका सेलेंसर बन गया है और इसी में से यह निकलता है जिसको मैंने इसका टेर फिल्टर बना दिया है यह आप देख सकते हैं है और दोस्तो एक पत्ति काटके हमने यहां पर लगा दी और हैं यहां पर दोस्तों आप देख रहे हूंगे और आप सूर्थे होंगे कि यह कैसे है मैं आपको बताता हूं ये गलू गन से चिपक जाती है, ये देखेंगे emissions गलू श्टिच, ये आप इसे चिपका सकते हैं अराम से, पहले आप हलका से टेडा कर लेंगे पत्ती को इस तके प्र छालू seven verschiedenen Review लेगी दोस्तों आसानी से चिपक जाता है कि देख सकते हैं और यह तोड़ने से में टूपता और दोस्तों यह मैंने एक कलंप लगा दिया है इसको सीधा कर गिए इस टाइब का आप देख सकते हैं इसकी शोव बनाने के लिए यह लगा हुआ है और दोस्तों एक मैंने यह लाइटर की पत्ती लिए जो इसके आगे लगी होती है इसको दोस्तों मैंने सीधा करके निकालके और इसको ऐसे करके सीधा करके और तोड़ी चैनल सीधा करके इसको यह लगा दिया यह आप देख सकते हैं इसके शोव बन गई है यह भी मैंने गुलूगन से ही चिपका ही है यह देख सकते हैं цы अरे यह दोस्तो मैंने से मड़हाड बनाए है लेकिन इससे नहीं बनाए है कि एक RefLab season 9 स्बध शुक्त बत्रार मतत के बनाए sect श्मन्मेंद मिन दुखता है तो मैंने से जल्दीपने थे सब कर दिन। यह देख सकते हैं, यह भी दोस्तों, मैने घुलुगन से चिपका रखी हैं, और यह धिल किराने से भी न तोटेगा, जैसे मल्जी आप चिपका सकते हैं दोस्तों जरूरी है कि आपके बास बुलू का नोग आप बुलू स्टिक सरफ लेकर और उसे मोम पत्ती पर गरम करके भी इस पर लगा सकते हैं जिससे असानी से चिपक जाएगा यह मैंने दो बना लिए और इनने होल कर लिया है यह देख सकते है और यह एक डब्बे की पत्त की लेकर और उसको मोड लिया है कुछ इस तरह से अब दोस्तों मैं इसमें आपको यहां पर एक छेद करके और इसमें नटकल देंगे यह देख सकते हैं और इसको कुछ इस तरह से लगा देंगे इस तरह से यहां पर एक नटकल देंगे यह मैं अभी आपको नट लगा कर द लिए देखे दोस्तों यह मैंना अगे नट कस दिया है आप देख सकते हैं और यह कुछ ऐसा दिखे गए है अब हम इस पर जो मड़गाड बनाया थे हमने यह कस देंगे यह भी मैंने दोस्तों नट ही लगाएं इसमें दो हुल कर लिए मैंने इसमें एक और दो यह मैं आपको अब भी लगा के दिखाता हूं यह देखें आप यह देखें दोस्तों यह ऐसे कस्ट लेंगे कुछ ऐसा मज़र आएगा इसी तरह से इधर वाला कस्ट लेंगे है जो हमने यह बना रखा है यह देखें दोस्तों हमने दोनों कस्ट लेंगे यह देख सकते हैं मैं आपको दिखावारी है तो पुरानी छोटी-छोटी टॉय कार होती है इसमें से निगल जाता है याँ वैसे भी कुछ ले सकते हैं आप भी बना सकते हैं कोई प्लास्टिक का और हम इसे इसके स्टेरिंग की जगे लगा देंगे यहां पर यह मैंने पहले से खोल करके रखा है यह देखिए इसमें ऐसे घुसेड़ देंगे अंदर कुछ दबाके भूश कर देंगे इसमें लगाने की जूरूत नहीं है यह देखिए यह हमारा स्टेरिंग बन गया और यह सेलेंसर और यह एर फिल्टर यह कुछ ऐसा दिखेगा अब जो इसका पीछे का हिस्सा है यह फाल्टू है दोस्तों यह हम काट देंगे यहां से कैंची की मदद से कि मैं आपको काट के दिखाता हूँ तो इस तो कुछ ऐसा दिखेगा यह देख सकते हैं यह लगबट ट्रेक्टर बन गया है अब दोस्ता हमने इसमें इधर होल कर लिया है यह देख सकते हैं अब इसमें हम जो मैंने पिछली वीडियो में एक एक्सल बनाए दे उसमें पई यह दोस्तों वही टायर हैं जो मैंने पिछली वीडियो मनाए थे यह आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर जाके डीके आर्ट एंड क्राफ्ट पर यह मैंने टायर बनाने के वीडियो डाल रखी है और वो भी आलउट की डब्बी से यह देखिए दोस्तों यह मेरे चैनल पर जाके आप अराम से वह अली वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने टायर बनाना सिखाया है वो भी आलउट की डब्बी से अब दोस्तों यह मैं इसमें कस देंगे इसके नीचे इसमें नेक नट लगाया है यह देख सकते हैं बीच पीच छेत करके इसमें खसके दिखाता हूं आपको यह देखिए दोस्तों इसकूरूड रावर से कस देंगे मुझे यह देखिए दोस्तों हमने टायर कर दिए इसमें अभी ऐसा लगएगा यह देखिए दोस्तों मैं एक्सल और टायर दोनों की वीडियो बनाकर डाल रखी है आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं और दोस्तों वीडियो पसंद आये तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब मैं अभी आपको पिछे वाले टायर लगा के दिखाता हूं इससे लगाने के लिए ढूस्तों मैं गुलूगन की मदद चाहिए होगी अभी मैं दिखाता हूं आपको इसके लिए दोस्तों आमें इस टाइब के पैन की जरूद पड़ेगी जो खराब पड़ाओ उसको इसके हिसाब से काट लेंगे जितना यह है सिर्फ हमें इतना ही चाहिए होगा इस पैन को हम काट लेंगे आपको काट जगा के दिखाता हूं भी यह देखे दोस्तों कर दोस्तों जो हमने पैन का एक पार्ट काटा रहा है उसको हम बुलुगन की मदश से यहां पर लगा देंगे मैं आपको लगा के दिखाता हूं अब यह देखे दोस्तों इसके दिखे और इस पर लगा देंगे इसे तो इस तरह से इससे एक फिक्स हो जाएंगे आप यह दोस्तों ऐसा नोजर आएगा यह से चिपक जाएगा एक दम हाड यह देख सकते आप छोटे गाने विल्कुल भी अब दोस्तों में इसमें पीचे वले टायर लगाएंगे यह दोस्तों मनें एक रिफिल काट लिया है यह देख सकते आप पैन का जो अंदर निकलता है हम इसे एक टायर के बनाए दें इसमें लेकर और इसमें लगा देंगे इस टाइप से और एक कोई भी कील काट के आप यह बना सकते हैं लंबी कील कोई भी हो उसके हिसाब से और यह इसमें ऐसे करके लगा देंगे और इसमें बीच में से इसको ऐसे डाल देंगे यह देख स यह ऐसे इसमें डाल देंगे और दूसरा पहिया लगा देंगे लगा के दिखाते हुए दोस्तों हमने लगा दिया है पिछले पहिए पहिए भी टैर लगा के यह कुछ ऐसा दिखेगा यह आप देख सकते हैं यह देखिए दोस्तों यह देखिए अभी दोस्तों हम इसमें सीट लगाएंगे यहाँ पर इसके लिए मैंने पत्ती ऐसे सीधी कर लिए टेड़ी कर लिए तरी और इसको हम यहाँ पर लगा देंगे और चिप्ता देंगे अब दोस्तों इसके उपर हम यह वाले प्लास्टिक की सीट लगाएंगे यह प्लास्टिक को मैंने टेड़ा कर लिया है यह कुछ ऐसे लगेगी देख सकते हूं अभी मैं आपको चिपका के दिखा देता हूं यह दोस्तों कुछ ऐसा दिखेगा यह देखिए मैंने सीट लगा दिये यह देखिए थैंक्यू दोस्तों अगर वीडियो पसंद आये तो चैनल को लाइक और सस्क्राइब जरू करें थैंक्यू प्लीज सस्क्राइब माई चैनल थैंक्यू दोस्तों